फाइनली इंडियन बाई ड्राइविंग 3 में आ चुके हैं पॉपी प्ले टाइम के मॉंस्टर जॉइंट कैट नैप मिस्ट डिलाइट और किसी मिसी जो की मेरे पीछे पढ़ चुके हैं और जब मैं टीवी देख रहा था तो मेरे टीवी से हगी बगी बाहर निकल के आने जाता है जिसे लेके मैं अंदर चला जाता हूँ और इसके अंदर एक पॉपी दा डॉल रखी होती है और जब मुझे सक होता है तो में वापिस उसी टौइध छाता हूं और इस बार में उसके दूसरे कमरों में देखने लगता जिसे देखके मैं बहुत ज़ादा डर जाता हूं लेकिन वो पोपी डॉल बहुत अच्छी रहती है और वो मेरी मदद करती है वो सारा सा माने कठा करने में जिससे कि मैं मौमी लोनलेस को मार सकता हूं मैं सारा सामाने कठा कर लेता हूं और अपनली, और पॉपी वापी से हम लोग जाते हैं उसी टोई टोई फैक्टरी पर और जैसी मैं उसके अंदर जाता हूँ ना भाई, यहां पे तो यहर बहुत सारे पज़ल वगारा यहां पे देर रूखे हैं वाला हूं तो जरूर देख लेना पार्टू यार क्या था वो ट्रीन पूरी क्रैस हो गई और मैं आ गया बाहर भाई जैसे तैसे मैं निकल के बाहर आ गया हूं अब पहुंसता हूं अपने घर पे और भाई मुझे ये बास समझ में नहीं आ रही है यार मैं तो उसको मार दिय जा था लेकिन यार जो पोपी है वो बाहर नहीं आया और मैं जैसे तैसे आ गया हूं और भाई मैं बहुत ज़्यादा ठक चुका हूं इसलिए मैं अब जा रहा हूं सोने और वह परपल बिल्ली क्या थी यार जो मुझे दिखी थी यह क्या सपने आ रहे हैं भाई मेर को और यह कैसी कैसी आवाज आ रही है और यह क्या है और भाई सुबह हो गई और भाई मुझे रात में क्या दिखाता यह तो वैसी बिल्ली थी ना जो से यहां पर परपल वाली थी वैसी सेम टू सेम बिल्ली थी यह बलैक वाली और मैं इन से पीछा नहीं छोड़ा पारहूं यार इन सब का अखिर कार चकर क्या है और मेरे को यू दिखरी है तो यह सब मेरे को पता लगाना पड़ेगा इसलिए मैं वापिस से जा रहा हूं उसी सोप पर तो मैं फिर से पहुँच चुका हूँ उसी टोई फैक्टरी के बाहर और यार इस पर पता लगा के रहूँगा खिर क्यार माजरा क्या है हर बार मैं आगे से जाता हूँ मैं सोच रहूं कि नहीं इस पर पीछे वाले दरवाइदे से चला जाए चलो देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या चीज रखी है तो भाई यहां पर मॉमी लोनलेस का यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर बोल वगारा रखी हुई है लेकिन भाई यह क्या है और यहां पर कुछ चोटे चोटे टोई वगारा रखी हुए है लेकिन भाई यह तो वही एर टोई है जो मैं कोकल रात को दिखा था मतलब यह टोई नहीं था वही बिल्ली थी और हाँ मुझे याद है जो मेरे सपने में जो बिल्ली आई थी उसके गले में भी ऐसा ही चांद लटका हुआ था और भाई ये भी एक सेतानी टोई है मुझे अब समझ में आया जिसका नाम है कैटनै तो भाई यहाँ पे कुछ और भी रखे हुए है और यहाँ पे ग्रैप्स पे कुछ आथ वगरा रखे हुए है तो भाई यहाँ पे तो एक पहला हाथ है यहाँ पे कुछ गंज ऐसा लग रहा है और भाई एक हाथ तो बहुत ही एडवांस लग रहा परपल वाला तो मैं इनको बाद में देखता हूँ और यहाँ पे कुछ कार्डवर्ड वगरा रखे हुए वही प्रेस वाले और इधर भाई कुछ टोई वगरा भी रखे हुए हैं यह भाई पोपी प्लेटाइम की फैक्टरी है और भाई इनकी फैक्टरी ऐसे हुआ करती थी मैंने एक फैक्टरी कैसेट में देखा है और पीछे कुछ यहाँ पे भाई टोई कार वगरा भी रखे हुए यह साइद इनका ही कुछ प्रोड़क्ट होगा और क्या है भाई इधर इधर भाई एक वोल है जो कि यार पोपी प्लेटाइम के कलर से बना हुआ है और भाई ऐसी फ्लोर इनके हर जगे रहती है और यह क्या है यह तो कैट भी है यह तो टूटी पड़ी है और आगे क्या है आगे तो भाई यहाँ पे एक पाइप है आगे जाके देखता हूँ मैं और इनके हांपे क्या रखा हुआ है तो यहांपे भाई पूरा का पूरा है वेर हाउस है और इधर जो इनके टोई है ना उनके हांपे एक स्टैचू रखा हुआ है और आगे देखता हूँ मैं कुछ सैद से मुझे कुछ मिल जाए यहांपे एक भाई ये फटा की हो सकता है और आगे ये टेंट और भाई ये बियर ये तो ये टूटा पड़ा है इस से ज़्याद सभी तो वही वाला पहले वाला था और भाई ये बहुत बूरी तरह टूटा हुआ है कोई आया था कि इदर इदर एक गेट भी है और फिर इदर एक येलो कलर का और भाई ये क्या है ओ नहीं भाई ये तो एक बहुत ही बड़ी स्टेचु है और भाई ये हाथ अरे भाई ये यहाँ पर क्या कर रहा है और भाई ये वही हाथ है जो मोमी लेलनस के मरने के बाद उसे लेके चला गया था मुझे लग रहा है और मुझे लग रहा है ये हाथ बहुत ही खतरनाक है लेकिन ये हाथ तो टूटा हुआ लग रहा है मुझे लगता है किसी ने इस हाथ को बनाया है और बाई मुझे तो यहां पर बहुत ड्रावनी चीज़े दिख रही है बाई मुझे तो बहुत डर लग र अगर भी ठोकना पड़ेगा मेरे बाई और जो नेक्स्ट पार्ट है वो इससे जादा खतरनाक आने वाला है इसलिए मैं इस टोई फैक्टरी से बाहर जाने लगता हूं और बाई अब मैं कल आऊंगा और आगे का पार्ट कल आएगा तो चलो मिलते अपनी नेक्स्ट वीडिय के अदर बाई